सीमा पर हालात अब बदले हुए हैं। चीन की विस्तारवादी नीति के बाद भारत ने भी चीन एलएसी के मोर्चे पर अपनी मजबूती बढ़ाई है। सड़कें बन रही हैं ताकि आसानी से सीमा तक पहुंचा जा सके। वहीं ताकतवर हथियारों की तैनाती भी की जा रही है। हम आपको दिखाते हैं हमारे सहयोगी गौरव सावंत की रिपोर्ट।
तक की टीम इस समय 13,700 फीट की ऊंचाई पर सेला पास पर है। ये Tawang को तेजपुर से जोड़ने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण दर्रा है। अगर आप उन्नीस सौ बासठ की बात करें तो पहले Tawang, फिर जसवंतगढ़, फिर सेला, इसकी सुरक्षा के लिए बहुत कड़े कदम उठाए गए थे, लेकिन 60 वर्ष बाद परिस्थिति पूरी बदल गई है। इस समय आप देख भी सकते हैं कि सेना की कई गाड़ियां वास्तविक नियंत्रण रेखा की ओर जा रही हैं। ये अलग-अलग जगहों पर सेना की मौजूदगी को और दुरुस्त कर रही हैं। उन्नीस सौ बासठ से 60 वर्ष बाद अब मानसिकता पूरी तरह से बदल गई है। इस समय आप देख भी सकते हैं यह बर्फबारी भी हो रही है और सड़कें भी इस तरह की बनाई गई हैं कि बर्फबारी हो भी तो बर्फ को वहां से हटा दिया जाए और दर्रे को खुला रखा जाए। दूसरी तरफ यहां पर एक टनल भी बन रही है ताकि साल भर आवाजाही हो सके Tawang की सुरक्षा के लिए। मानसिकता कैसे बदल रही है? मानसिकता इस तरह से बदल रही है कि अब चीन को वास्तविक नियंत्रण रेखा पर ही रोक देने की आवश्यकता है, जिस तरह से चीन को यांग्त्से में रोका गया था। अगर 300 चीन के सिपाही आए तो उससे बड़ी संख्या में भारतीय सिपाहियों ने वहीं उन्हें खदेड़ दिया। ऐसे 8 फ्रिक्शन पॉइंट इस क्षेत्र में है, लेकिन 3500 किलोमीटर लंबी वास्तविक नियंत्रण रेखा पर इस तरह के कई फ्रिक्शन पॉइंट्स हैं। सेना में सूत्रों के मुताबिक क्विड प्रो को ऑपरेशंस जिस तरह से लद्दाख में किए गए थे कि अगर चीन हमारे इलाके में घुसने की हिमाकत करता है तो भारतीय सेना भी आ, किसी इलाके में आ, अंदर घुसकर चीन को डोमिनेट करेगी या वहां पर अपना वर्चस्व बनाएगी और फिर बातचीत के जरिए दोनों अपनी अपनी जगहों पर वापस हटेंगे। तो अब पूरी 3500 किलोमीटर लंबी वास्तविक नियंत्रण रेखा पर सेना अपनी मौजूदगी को और दुरुस्त कर रही है। इस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट यानी सड़कों का जाल बनाना, कई एयरफील्ड्स बनाना, एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स बनाना, कम्युनिकेशन इक्विपमेंट। अभी भी आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि सेना के जवान, सिग्नल्स के जवान कम्युनिकेशन इक्विपमेंट को दुरुस्त कर रहे हैं। इस तरह का कम्युनिकेशन इक्विपमेंट कि अगर चाइना साइबर वॉरफेयर की कोशिश करे तो उसकी रिडंडेंसी यानी उसका तोड़ भी यहां मौजूद हो। आने वाला युद्ध जिसकी तैयारी हो रही है वो इस तरह का होगा कि cyber warfare, space warfare, information warfare वो जमीनी लड़ाई से पहले होगा और तैयारी वहां पर भी सेना को और दुरुस्त करने की है, जिसमें सेना, वायुसेना, नौसेना सभी एक साथ, पूरा देश एक साथ मिलकर इस ऑपरेशन को अंजाम देगा देश की सुरक्षा के लिए। कैमरामैन योगेंद्र सिंह के साथ गौरव सावंत, सेला पास, अरुणाचल प्रदेश, Aaj Tak.
भारत के लिए चीन पर भरोसा करना मुश्किल है। कई बार चीन ने भारतीय सीमाओं पर घुसने की साजिश रची है, जहां हमारे सैनिकों ने उसकी साजिशों को नाकाम किया। गलवान से लेकर Tawang तक चीन को मुंहतोड़ जवाब दिया गया। Tawang में मचे घमासान के बीच सीडीएस अनिल चौहान ने भी चीन को एक बड़ा खतरा बताया है।
अब तो जो है इंसर्जेंसी की सिचुएशन जो है जिन स्टेट्स के लिए एप्लीकेबल थी, नॉर्थ ईस्ट इंडिया और जम्मू एंड कश्मीर, वहाँ पे काफ़ी सुधार आ गया है उसमें। तो अभी हम ये चाहते हैं, और मेजर खतरा जो है अभी देश को पता है कि हमारे नॉर्दर्न बॉर्डर्स हमारी चीनी सीमा के ऊपर है, तो इसका जो स्कोप है हम बढ़ा करके बॉर्डर एरियाज में करेंगे। अगर ये कर देते हैं तो फिर उत्तराखंड, हिमाचल, इन स्टेट्स को भी जो है उन्हीं स्कीम्स का जो है फ़ायदा होगा कि जो फौज इम्प्लीमेंट कर पाएगी। और आपको पता है कि आर्मी जो है जहाँ जब भी रहती है तो वो एकदम ही फॉरवर्ड डिप्लॉयड रहती है, अग्रिम इलाकों में रहती है।